स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में कक्षा 10 के गणित प्रश्नावली 5.2 के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले भाग के वीडियो में प्रश्न नंबर 1 और प्रश्न नंबर 2 को हल करके जो है वीडियो अपलोड कर दिया गया है। यदि उस भाग का वीडियो आप सभी विद्यार्थी नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में प्रश्न नंबर 3 से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। तो एक एक प्रश्न को जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझिएगा और अपने कॉपी में नोट भी करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर 3 में क्या दिया गया है, तो निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त खानों के पदों को ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर जो खाली स्थान दिया गया है, अब इस खाली स्थान के जगह पर क्या भरना है इसको हल करके आपको बताना है। तो बहुत ही आसान प्रश्न दिया गया है। इसमें सबसे पहले ये देखेंगे कि इसमें कौन-कौन से मान दिया गया है। तो यहाँ पर ये दिया गया है, ये प्रथम पद दिया गया है और ये तीसरा पद दिया गया है और दूसरा पद आपको गणना करना है। तो कैसे हल करेंगे, तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से यहाँ पर क्या लिखेंगे, पहला पद। पहला पद को किससे दिखाएंगे, ए से दिखाया जाता है और ए बराबर 2 हो जाएगा। और ये तीसरा पद इसको ए थ्री कहा जाएगा। ए थ्री बराबर जो है प्रश्न में कितना दिया गया, 26 दिया गया है। अब यहाँ पर ए एन का सूत्र क्या होता है, तो सूत्र आप सभी विद्यार्थी जानते हैं, बताया जा चुका है। और ए एन बराबर सूत्र होता है A plus N minus one into D. यह सूत्र किसका है, एनवा पद का यह सूत्र है। अब इस सूत्र के सहायता से सर्वांतर पहले ज्ञात करेंगे। जब तक सर्वांतर नहीं निकलेगा तब तक ये प्रश्न जो है दूसरा प्रश्न नहीं हल हो पाएगा। तो इसलिए सर्वांतर निकालने के लिए हमको दूसरा पद की जरूरत पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा, ए एन बराबर A plus N minus one into D. अब यहाँ पर ए थ्री का सूत्र क्या बनेगा, तो ए थ्री बराबर इसी प्रकार अगर बनाते हैं तो क्या बनेगा, ए हो जाएगा प्लस हो जाएगा, एन के जगह पर थ्री माइनस वन हो जाएगा इंटू डी हो जाएगा, बराबर क्या है, 36 हो जाएगा। मतलब यहाँ पर ए तो यहाँ पर भी ए है और एन के जगह पर यहाँ 3 दिया गया, मतलब ये तीसरा पद है और यहाँ पर एनवा पद है, तो तीन माइनस वन इंटू डी बराबर छत्तीस हो गया। अब ए का मान इसमें दिया है तो ए का मान यहाँ 2 दिया, 2 लिख देंगे, 3 में से 1 जाएगा 2 डी हो जाएगा, बराबर हो गया, बराबर क्या हो जाएगा, 36 हो जाएगा। और 2 को पक्षांतर करेंगे तो क्या बनेगा, दो डी बराबर हो जाएगा 36 में से दो को घटा दीजिए और दो डी बराबर छत्तीस में से दो घट गया तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर चौंतीस हो जाएगा और डी बराबर बताया जाएगा तो यहाँ पर दो नीचे चला जाएगा तो चौंतीस बटा दो हो जाएगा और दो से चौंतीस को काट देंगे तो यहाँ पर सार्वांतर डी बराबर क्या आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा। अब यहाँ सार्वांतर जो है सत्रह आ चुका है, डी बराबर सत्रह आ चुका। अब यहाँ पर दूसरा पद पूछा गया, खाली स्थान में दूसरा पद को निकालना है, यह पहला पद है और यह दूसरा पद है। अब इसी सूत्र में इसको भर दिया जाएगा, मतलब दूसरा पद अगर निकालते हैं तो कैसे निकलेगा, अगर यहाँ ए टू करते हैं मतलब दूसरा पद निकालते हैं तो ए का मान निकल चुका है, ए का मान दो हो गया प्लस और एन का मान यहाँ दो दिया गया है, दूसरा पद माइनस वन और डी का मान यहाँ निकाले हैं सत्रह, तो डी का मान सत्रह हो जाएगा। तो यहाँ पर दो प्लस दो में से घटेगा तो एक गुणे क्या बनेगा, सत्रह हो जाएगा, बराबर दो प्लस सत्रह का नाम सत्रह हो गया, सत्रह और दो जोड़ेंगे क्या बनेगा, उन्नीस। मतलब यहाँ पर जो खाली स्थान भरना है वहाँ पर क्या भराएगा, उन्नीस भराएगा, मतलब दूसरा पद निकालना है और इसी सूत्र के सहायता से दूसरा पद को निकाला गया और वहाँ पर उन्नीस यहाँ पर भर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है आप सभी विद्यार्थी समझ गए होंगे कैसे इसको हल किया गया। तो अब इसका दूसरा प्रश्न में देखेंगे क्या प्रश्न में पूछा गया। तो यहाँ दूसरा प्रश्न में देखेंगे तो यहाँ पर खाली स्थान पहले नंबर पे ही दे दिया गया है, खाली स्थान आपको भरना है। दूसरे नंबर पर तेरह दिया गया है और यहाँ तीसरे नंबर पर पुनः खाली स्थान है और चौथे नंबर पे यहाँ तीन दिया गया है। तो यहाँ पर जो देख रहे हैं पहला पद आपको ज्ञात करना है और तीसरा पद भी ज्ञात करना है और इसमें कौन कौन से पद दिया गया है, दूसरा पद दिया गया है और पहला और चौथा पद दिया गया है। ना इसमें पहला पद है ना सार्वांतर दिया गया है। तो इसको हल करने के लिए सबसे पहले लिखना पड़ेगा कि माना पहला पद जो है, माना पहला पद क्या है, तो कहेंगे पहला पद को ए से दिखाया जाता है, माना पहला पद ए तथा सार्वांतर, सार्वांतर जब तक निकलेगा नहीं तब तक कोई प्रश्न का कोई भी पद आप हल नहीं कर पाएंगे। तो सार्वांतर भी निकालना है, पहला पद ए तथा सार्वांतर डी है। अब यहाँ पर पहला पद ए हो गया, सर्वांतर डी हो गया। कौन कौन से पद दिया गया है, तो यहाँ पर दूसरा पद दिया गया और चौथा पद दिया गया है, मतलब ए टू दिया गया है, ए टू बराबर तेरह दिया गया है। अब ए टू का सूत्र क्या बनेगा, तो ए टू का सूत्र बनेगा ए प्लस दो माइनस वन इंटू डी बराबर क्या हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। मतलब ए टू बराबर तेरह दिया गया था और ए टू का सूत्र बनेगा ए प्लस एन, एन के जगह पे दो है तो दो माइनस वन इंटू डी बराबर तेरह हो गया। अगला स्टेप ए प्लस दो में से घटेगा तो यहाँ बचेगा एक गुणे डी हो जाएगा बराबर क्या हो जाएगा तेरह, और डी में का गुणा करेंगे तो ए प्लस डी हो जाएगा, ए प्लस डी बराबर क्या हो जाएगा तेरह हो जाएगा। अब यह बन गया समीकरण नंबर एक, यहाँ समीकरण नंबर एक बन गया। तो यह दूसरा पद तेरह दिया गया था। अब यहाँ पे देखेंगे कौन सा पद दिया गया, चौथा पद। इसी प्रकार अब चौथा पद निकालेंगे, ए फोर बराबर, और ए फोर बराबर क्या है, तीन है।
अब ए फोर का सूत्र क्या बनेगा, A plus four minus one into D हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अगला स्टेप ए प्लस फोर में से घटा देंगे तो क्या बनेगा, थ्री डी बराबर यहाँ पर थ्री हो जाएगा और समीकरण नंबर बन गया यह दो बन गया। तो समीकरण एक समीकरण दो को आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। यह दूसरा पद है और यह चौथा पद है। यहाँ पर यनवा पद का सूत्र लागू किया गया और यहाँ पर भी जो है यनवा पद का सूत्र लागू किया गया, लेकिन यह दूसरा पद है और यह चौथा पद है। अब यहाँ समीकरण एक और समीकरण दो को सहायता से जो है ए और डी का मान निकालेंगे। तो ए और डी का मान निकालने के लिए देखेंगे समीकरण में यहाँ पर भी ए प्लस में है और यहाँ पर भी ए प्लस में है। तो क्या करेंगे, समीकरण एक में से समीकरण दो को क्या कर दीजिए, घटा दिया जाएगा। समीकरण एक माइनस समीकरण दो को जब घटाएंगे, अब क्यों घटाएंगे, क्योंकि समान चिन्ह है और बराबर भी है, यहाँ ए है और ए है और समान चिन्ह भी है। यहाँ समीकरण एक में से समीकरण दो से घटाने पर और समीकरण एक में से समीकरण दो को जब घटाएंगे तो ए और डी का मान निकल जाएगा। तो क्या बनेगा, ए प्लस डी बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर तेरह हो गया। और अगला स्टेप ए प्लस जो है तीन डी बराबर क्या है, तीन दिया गया, घटा दीजिए। तो घटाएंगे तो चिन्ह क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, माइनस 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 हो जाएगा। अब ए से ए कट जाएगा क्योंकि ए प्लस में है और ए माइनस में है। एक डी में से तीन डी को घटाइए तो माइनस दो डी हो जाएगा और तेरह में से तीन घटा दीजिए तो दस हो जाएगा। तो डी बराबर क्या हो जाएगा, तो डी बराबर अब यहाँ पर दो को नीचे भेज दीजिए, दस बटा माइनस दो हो जाएगा। और दो से दस को काट दीजिए तो डी बराबर क्या आ जाएगा, तो डी दो पचे दस, डी बराबर माइनस पाँच आ गया। तो यहाँ पर सार्वांतर जो निकला है वह माइनस पाँच आ चुका है। कैसे हल हुआ है एक बार और समझ लेते हैं। यहाँ पर जो है समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाएंगे तो ये चिन्ह बदल जाएगा। ये प्लस था तो माइनस है, प्लस है तो माइनस है, प्लस है तो माइनस है। ए से ए खत्म, एक डी में से तीन डी घटाएंगे माइनस दो डी बराबर दस, दो को नीचे भेजेंगे दो पचे दस, डी का मान माइनस पाँच आ गया। अब डी का मान जो निकला है, अब वह डी का मान समीकरण एक में रख दीजिए। तो लिखेंगे यहाँ पर डी का मान जो निकला है, मान समीकरण एक में रखिए या दो में रखिए, आपकी मर्जी, एक में या दो में रखेंगे आपका ए का मान निकल जाएगा। तो एक में रखने पर अब यहाँ डी का मान जो है एक में रख देंगे रखने पर, तो समीकरण एक क्या है, तो ए प्लस डी बराबर क्या था, तो तेरह था, और यहाँ पर ए उतर जाएगा, डी का मान माइनस पाँच हो गया बराबर तेरह हो गया। पाँच को पक्षांतर करेंगे तो ए बराबर तेरह प्लस पाँच जोड़ लेंगे तो ए बराबर तेरह पाँच अट्ठारह हो जाएगा। तो ए का मान जो है क्या आ गया, अट्ठारह आ गया। मतलब ए का मान मतलब प्रथम पद, और प्रथम पद इसमें आपको निकालना था तो प्रथम पद यहाँ पर निकल गया। अब यहाँ पर आपको तीसरा पद की गणना करना है, तो तीसरा पद का सूत्र लागू करेंगे और तीसरा पद को जो है ज्ञात करेंगे, क्योंकि पहला पद आपका अठारह आ गया, दूसरा पद मल में है और तीसरा पद यहाँ पे ज्ञात करेंगे। तो याद रखेंगे इसमें सर्वांतर जो है माइनस पाँच निकला है और पहला पद जो है अठारह निकला है। अब इसके सहायता से तीसरा पद को ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पर अब ए थ्री निकालेंगे तो ए थ्री का सूत्र क्या होता है, A plus three minus one into D हो जाएगा बराबर। अब यहाँ पर ए का मान कितना है, तो ए का मान प्रश्न में कितना निकला था, तो ए का मान जो है अठारह निकला था, तो ए का मान यहाँ पर अठारह भर देंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा ए का मान अठारह प्लस और तीन में से एक जाएगा दो हो जाएगा, और डी का मान निकल चुका है, डी का मान क्या है माइनस पाँच है। अब अगला यहाँ पर स्टेप में क्या लिखेंगे, तो यहाँ अट्ठारह हो जाएगा, दो पचे दस हो जाएगा, तो दो पचे क्या हो गया यहाँ पर दस हो गया, अट्ठारह में से दस घटा दीजिए माइनस अट्ठारह में दस जाएगा तो क्या हो जाएगा आठ हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है तीसरा पद जो है खाली स्थान में क्या भरेंगे, तो अट्ठारह में दस गया आठ हो जाएगा, तो इसमें आठ भरा जाएगा। तो दो प्रश्न जो है आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। तो अब सीखेंगे इसका तीसरा प्रश्न, और तीसरा प्रश्न में क्या दिया गया है और क्या पूछा जा रहा है। तीसरा प्रश्न में पहला पद दे दिया गया है, दूसरा पद आपको ज्ञात करना है, तीसरा पद भी आपको ज्ञात करना है, और चौथा पद दिया है नौ सही एक बटा दो। अब यहाँ पर पहला पद दिया है और लास्ट में जो है चौथा पद दिया गया, दूसरा और तीसरा पद को ज्ञात करना है। तो कैसे हल करेंगे, यहाँ पहला पद ए बराबर क्या है पाँच दिया गया है, और यहाँ पर जो दिया चौथा पद इसको ए फोर बोलते हैं, और ए फोर बराबर क्या दिया है नौ सही एक बटा दो दिया गया है। अब ए फोर का सूत्र क्या होता है, तो ए फोर का सूत्र होता है ए फोर बराबर क्या हो जाएगा ए फोर, जैसे यहाँ ए एन का सूत्र आप लोग जानते हैं क्या होता है A plus N minus one into D, यह फार्मूला होता है ए एन बराबर। इसी सूत्र में ए फोर का मान को भरेंगे और ए फोर के सहायता से जो है सार्वांतर निकालेंगे, और जब सार्वांतर निकल जाएगा तब क्वेश्चन को नोट करेंगे। तो ए फोर का सूत्र क्या बनेगा, अब इसी सूत्र में अगर भरते हैं तो ए प्लस एन के जगह पर फोर माइनस वन हो जाएगा इंटू डी बराबर हो जाएगा, और नौ सही क्या है नौ सही एक बटा दो है। अब यहाँ पर चार में से एक घटा देंगे और ए का मान पाँच भर देंगे तो ए बराबर पाँच हो गया, चार में से एक जाएगा तो तीन डी हो जाएगा बराबर नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, उन्नीस बटा क्या हो जाएगा दो हो जाएगा। अब उन्नीस बटा दो हो गया, पाँच को पक्षांतर करेंगे तो क्या बनेगा थ्री डी बराबर हो जाएगा उन्नीस बटा दो माइनस क्या हो जाएगा पाँच हो जाएगा। अब दो में पाँच का गुणा करेंगे पाँच दूनी दस हो जाएगा, तो थ्री डी बराबर पाँच दूनी दस उन्नीस माइनस दस बटा क्या हो जाएगा दो हो जाएगा। और यहाँ पर उन्नीस में से दस घट जाएगा तो थ्री डी बराबर उन्नीस में से दस गया तो क्या हो जाएगा नौ बटा दो हो जाएगा। अब तीन को यहाँ गुणा है तो नीचे जाएगा तो भाग बन जाएगा, तो डी बराबर नौ बटा दो और गुणे नीचे जाएगा तो तीन हो जाएगा, और तीन तिरी की क्या बन जाएगा तीन तिरी की नौ हो जाएगा, तो डी बराबर ये तीन से काट देंगे तीन तिरी की नौ हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पर डी का मान क्या आ गया तीन बटा दो आ गया, तो डी का मान यहाँ पर निकल गया और डी का नाम क्या है तो सार्वांतर आ गया। अब यहाँ सार्वांतर जब निकल गया तो यहाँ पर समझिए पहला पद निकला ही था, अब दूसरा पद और तीसरा पद निकालेंगे तो सार्वांतर याद रखेंगे तीन बटा दो निकला हुआ है। अब यहाँ पर इसका दूसरा पद को हल करेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा ए टू बराबर अगर निकालते हैं तो सूत्र क्या बनेगा ए प्लस दो माइनस वन हो जाएगा इंटू डी हो जाएगा। ये दूसरे पद का सूत्र हो गया। ए का मान क्या आया है तो ए का मान पाँच हो गया, प्लस दो में से एक जाएगा एक हो जाएगा, और डी का मान क्या निकला है तो तीन बटा दो निकला है। अब अगला स्टेप हो जाएगा पाँच प्लस तीन एक अन्नम तीन बटा दो हो जाएगा, पाँच दूनी दस, दस में तीन जोड़ लेंगे तो क्या हो जाएगा तेरह बटा दो हो जाएगा। तो तेरह बटा दो जो है या दो से भाग कर देंगे तो पाँच सही तीन बटा दो आ जाएगा। तो यहाँ पर दूसरा पद निकल गया। अब तीसरा पद अगर निकालते हैं तो ए थ्री बराबर, अब ए थ्री का सूत्र क्या बनेगा तो A plus three minus one into D हो जाएगा। ए का मान क्या भरेंगे पाँच हो गया, तीन में से एक जाएगा दो हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब डी का मान भर देंगे पाँच प्लस दो, डी का मान क्या है तो तीन बटा दो है। अब दो से दो कट जाएगा, दो से दो खत्म, क्या बचेगा पाँच प्लस तीन, पाँच तीन क्या हो जाएगा आठ हो जाएगा। तो यहाँ पर तीसरा पद आठ आ गया। तो उम्मीद करते हैं दूसरा पद भी निकाले हैं और तीसरा पद जो निकाले हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसे अपने कॉपी में नोट भी करते चलिए, जिससे आपका एक क्या बनेगा नोट्स भी बनता रहेगा। तो तीन प्रश्न आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अब सीखेंगे इसका चौथा प्रश्न। अब सीखेंगे यहाँ पर चौथा प्रश्न क्या है और चौथा प्रश्न में क्या-क्या दिया गया है। माइनस चार दिया गया है और यहाँ पहला पद दूसरा पद खाली है, तीसरा पद भी खाली है, तीसरा चौथा पद भी खाली है, पांचवा पद भी खाली है, छठवां पद यहाँ पर दिया गया है छः दिया गया है। तो यह पहला पद जो है आपको माइनस चार दिया है और छठवां पद छः दिया है। बीच में यहाँ पर चार पद को ज्ञात करना है, खाली स्थान है। तो कैसे इसको हल करेंगे, हल करने का क्या नियम है, यहाँ पर सबसे पहले ये देखेंगे कि इसमें पहला पद दिया कितना है। तो प्रश्न में पहला पद ए बराबर क्या दिया गया है, माइनस चार दिया गया है, और छठवां पद क्या दिया गया, ए सिक्स बराबर ए सिक्स बराबर छः दे दिया गया है। अब ए सिक्स का सूत्र क्या है, तो यहाँ पर सूत्र लिख सकते हैं ए एन बराबर सूत्र होता है A plus N minus one into D. यह जो है एनवा पद का सूत्र है। अब इस सूत्र की सहायता से जो है ए एन का मान निकलेगा, मतलब छठवां पद का मान निकाल सकते हैं। अब छठवां पद का सूत्र क्या बनेगा, तो यहाँ पर बनेगा ए प्लस छः माइनस वन इंटू डी बराबर छः हो गया। अब ए का मान इसमें क्या है, माइनस चार है, प्लस छः में से एक जाएगा पाँच डी हो जाएगा बराबर छः हो जाएगा। चार को पक्षांतर करेंगे पाँच डी बराबर छः प्लस चार हो जाएगा। तो और यहाँ पर बनेगा पाँच डी बराबर छः चार दस हो जाएगा। तो डी बराबर क्या बनेगा, दस बटा पाँच हो जाएगा, पाँच दूनी दस। डी का मान कितना आ जाएगा, तो डी का मान यहाँ पर आ गया दो आ गया। तो अब यहाँ पर जो है सार्वांतर समझिए निकल चुका है और सार्वांतर के सहायता से जो है अब यहाँ पर दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद को आपको ज्ञात करना है। तो अगर हम दूसरा पद की बात करते हैं तो इसी सूत्र के सहायता से अगर हम दूसरा पद निकालते हैं तो इसको कहा जाता है ए टू, और ए टू बराबर हो जाएगा यहाँ पर ए प्लस दो माइनस वन इंटू डी। अब ए का मान, ए का मान क्या है, माइनस चार हो गया, प्लस हो गया, दो में से एक जाएगा एक हो जाएगा और डी का मान दो हो जाएगा, माइनस चार हो गया। अब दो में से ए, दो में एक का गुणा करेंगे तो ये प्लस दो हो जाएगा, दो में से चार घटा दीजिए तो माइनस दो हो जाएगा, दूसरा पद जो है अब माइनस दो आ गया। अब यहाँ तीसरा पद निकालेंगे ए थ्री बराबर, अब ए थ्री बराबर अगर निकालेंगे तो इसी प्रकार लिखेंगे A plus three minus one into D हो जाएगा। अब ए के जगह पे क्या रखेंगे तो ए के जगह पर जो है माइनस चार हो गया, प्लस तीन में से एक घटा दीजिए दो हो गया, और डी का मान, डी का मान दो निकला है, बराबर क्या हो गया माइनस चार प्लस दो दूना चार, चार में से चार घटाइए क्या जाएगा, ए थ्री का मान जीरो आ गया, ए थ्री निकल गया। लास्ट बचा है ए फोर। अब ए फोर जब निकालेंगे यहाँ ए फोर और ए फाइव, ए फोर बराबर निकालेंगे तो ए फोर बराबर जब निकाला जाएगा तो क्या सूत्र बनेगा, A plus four minus one into D बन जाएगा। अब इस सूत्र में मान भरेंगे, बराबर ए के जगह पर क्या रखेंगे तो ए के जगह पर माइनस चार प्लस चार में से एक जाएगा तो तीन और डी का मान दो हो गया, बराबर माइनस चार हो गया, तीन दूना छः, छः हो गया, छः में से चार घटा दीजिए, छः में से चार जाएगा तो क्या बनेगा यहाँ पर दो हो जाएगा। तो ए फोर भी निकल गया दो, अब बच गया ए फाइव। अब ए फाइव बराबर क्या आएगा तो A plus five minus one into D हो जाएगा। अब इसमें मान को भरेंगे, ए फाइव बराबर जो है तो ए के जगह पर क्या है माइनस चार है, और यहाँ पर पाँच में से एक जाएगा तो चार और डी का मान दो हो जाएगा, माइनस चार हो गया, चार दूनी आठ हो गया, आठ में से चार घटा दीजिए क्या हो जाएगा यहाँ पर चार हो जाएगा। तो ए फाइव जो है जो है चार निकल गया। तो यहाँ पर उम्मीद करते हैं दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद, पांचवा पद जो निकाले हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब सीखेंगे इसका पांचवा प्रश्न, लास्ट प्रश्न है, और पांचवा प्रश्न को अच्छे से समझ लेते हैं। तो पांचवा प्रश्न जो है यहाँ पर क्या दिया गया है, तो पांचवा प्रश्न में पहले पद ही खाली स्थान दिया गया है, दूसरे नंबर पर अड़तीस है, तीसरा नंबर भी आपको खाली है, चौथा नंबर भी खाली दिया गया है, पांचवा नंबर भी खाली है और छठवां नंबर पर माइनस बाईस दिया गया है। अब यहाँ पहला पद को निकालना पड़ेगा, उसके बाद से सर्वांतर निकालना पड़ेगा, तभी जाकर के दूसरा, ती, तीसरा, चौथा, पांचवा निकलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे माना, और माना लिखेंगे माना पहला पद जो है ए है, माना पहला पद जो है क्या दिया गया, पहला पद को ए मान लेंगे, पहला पद ए आपको ज्ञात करना है और तथा सार्वांतर भी ज्ञात करना है। तो सार्वांतर को किसे दिखाएंगे, डी से। तो सार्वांतर क्या है, डी है। और यहाँ पर किसका किसका मान दिया गया है, दूसरा दिया गया है, तो इसको लिखेंगे ए टू, और ए टू बराबर कितना दिया गया है, तो ए टू बराबर अड़तीस दिया गया है। अब ए टू का सूत्र क्या होता है, तो A plus दो माइनस वन और यहाँ का हो जाएगा डी बराबर अड़तीस हो जाएगा। अब यहाँ दो में से घटा दीजिए तो ए प्लस एक गुणे डी बराबर क्या हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा। और ए में जब डी का गुणा करेंगे तो ए प्लस डी बराबर क्या बन जाएगा, अड़तीस हो जाएगा। यह बन गया समीकरण नंबर एक। मतलब यहाँ पर दूसरा पद दिया गया था और दूसरा पद के सहायता से ए प्लस डी बराबर अड़तीस आ गया। अब यहाँ पर जो कौन सा पद दिया गया, दूसरा पद के बाद से यहाँ पर तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां नंबर दिया है। तो ए सिक्स बराबर क्या दिया है, माइनस बाईस दिया गया। अब ए सिक्स का सूत्र होगा ए प्लस छः में से एक घटा दीजिए तो डी बराबर क्या आ गया, माइनस यहाँ पर बाईस आ गया। तो यहाँ पर छः माइनस वन घटेगा, छठवां पद हो जाएगा। ए प्लस छः में से घटेगा तो पाँच डी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस बाईस हो जाएगा। अब यह बन जाएगा समीकरण नंबर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब समीकरण एक और समीकरण दो को ध्यान से अगर देखेंगे तो यहाँ पर भी ए है और यहाँ पर भी ए है, दोनों मान क्या हैं, बराबर हैं। दोनों में से घटा दीजिए समीकरण को, तो लिखेंगे समीकरण एक माइनस क्या हो जाएगा, समीकरण दो से। अब समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाएंगे तो क्या बनेगा, तो समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाया जाएगा तो क्या बनेगा, ए प्लस डी बराबर जो है समीकरण एक अड़तीस दिया गया है और समीकरण दो क्या है, ए प्लस पाँच डी बराबर क्या है, माइनस बाईस दिया गया है। जब इसको घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, चिन्ह क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, माइनस माइनस और ये हो जाएगा प्लस। ए से ए खत्म, एक डी पाँच डी मिल करके एक डी में से पाँच डी घटाएंगे तो पाँच डी जब घटेगा तो क्या बनेगा, माइनस चार डी हो जाएगा। और अट्ठाईस अड़तीस और बाईस को जोड़ लेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आठ दो दस हो जाएगा और चार तीन दो पाँच एक मिल करके छः साठ हो जाएगा। तो डी बराबर क्या हो जाएगा, साठ बटा माइनस चार नीचे जाएगा, चार से अब साठ को काट देंगे, पंद्रह चौको साठ, डी बराबर जो है माइनस पंद्रह आ गया। डी का नाम क्या है, सार्वांतर। अब डी का मान जो है पहला समीकरण में भरिए या दूसरा समीकरण में भर दीजिए, पहला पद आपको निकल जाएगा। तो डी बराबर माइनस पंद्रह जो निकला है वह समीकरण नंबर एक में रख देंगे। समीकरण एक में रखने पर और समीकरण एक में जब रखेंगे तो यहाँ पर डी का मान भर करके प्रथम पद को निकाल सकते हैं। तो अब अगला स्टेप क्या बनेगा, तो अगला स्टेप जब बनेगा तो यहाँ पे क्या बनेगा, ए प्लस ए प्लस जो है डी बराबर क्या था, अड़तीस था। अब ए के जगह पर हमको गणना करना है और डी का मान माइनस पंद्रह हो गया, बराबर हो गया अड़तीस हो गया, पंद्रह को पक्षांतर करेंगे तो ए बराबर अड़तीस में पंद्रह को जोड़ लेंगे तो पहला पद जो है कितना आ जाएगा, तो अड़तीस प्लस पंद्रह तो तिरपन हो जाएगा। तो ए का मान जो है तिरपन आ गया और डी का मान जो है माइनस पंद्रह आ गया। तो सार्वांतर भी निकल गया और पहला पद भी निकल गया। अब यहाँ पर तीसरा पद, चौथा पद और पांचवा पद, तीन पद की गणना करना है क्योंकि पहला पद निकल चुका है, दूसरा भी पद या ज्ञात है, तीसरा चौथा पांचवा निकालना है।
तो तीसरा पद निकालने के लिए सूत्र क्या है, ए थ्री बराबर क्या है, A plus three minus one into D. अब इसके सहायता से हम लोग तीसरा पद ज्ञात करेंगे। तो ए का मान जो है तिरपन आया है, प्लस और तीन में से एक जाएगा दो हो गया, और डी का मान माइनस पंद्रह दिया है। तो अगला स्टेप क्या बनेगा, तिरपन हो जाएगा, पंद्रह दूना तीस माइनस तीस हो जाएगा, तिरपन में से तीस को घटा देंगे तो क्या आएगा, तेईस हो जाएगा। तो यहाँ पर तेईस निकल गया तीसरा पद। और चौथा पद निकालेंगे, ए फोर जब निकालेंगे तो ये इसी प्रकार A plus four minus one into D हो जाएगा। ए का मान क्या है, तो ए का मान तिरपन हो गया और चार में से एक जाएगा तीन हो गया और डी का मान माइनस पंद्रह हो गया। तो अगला स्टेप क्या बनेगा, तिरपन माइनस पंद्रह तिया पैंतालीस, माइनस पैंतालीस हो जाएगा। और तिरपन में से जब पैंतालीस घटा देंगे तो क्या बचेगा, आठ हो जाएगा। चौथा पद निकल गया। और लास्ट पांचवा पद निकालना है ए फाइव, तो ए फाइव का पुनः सूत्र लिखेंगे ए प्लस चार माइनस वन था तो अब पाँच माइनस वन हो जाएगा इंटू डी, और ए के जगह पे क्या है तिरपन हो जाएगा, प्लस पाँच में से एक जाएगा तो चार हो गया और डी का मान माइनस पंद्रह हो जाएगा। अगला स्टेप क्या बनेगा, तिरपन हो जाएगा और पंद्रह चौको साठ हो जाएगा। तिरपन में से साठ घटा देंगे तो क्या बनेगा, माइनस सात हो जाएगा। मतलब ए फाइव जो है माइनस सात आ गया। तो उम्मीद करते हैं इसमें पांच प्रश्न को जो है आपको बताया गया, तो पांचों प्रश्न आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसे अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देख लीजिएगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आज के वीडियो में जो है इतना ही बताया जाएगा। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।